So hello everyone, welcome back to my channel once again. So I hope everyone is doing really well. वैसे मुझे एक चीज़ पूछना था, लाइक जो मैं कोड करवाता हूँ तो कोड अगर किसी को चाहिए भी क्या? क्योंकि मुझे बहुत लोगों ने कभी कभी कमेंट किया हुआ है कि यार मुझे कोड भेज दो, मतलब कमेंट्स में या फिर गिटहब में कोड डाल दिया करो। तो मुझे एक चीज़ पूछना था कि कोड की सच में रिक्वायरमेंट है या नहीं, क्योंकि ये क्या होता है ना कि अगर आप खुद से कोड लिखते हो तो वो ज़्यादा बेटर करता है कि आपको चीज़ें खुद लिखते हुए भी समझ में आती है, इसलिए ये मैं कोड नहीं प्रोवाइड करता हूँ, उसका एक स्पेसिफिक रीज़न है। वरना फिर अगर आप लोग कहोगे तो मैं कोड दे दिया करूँगा, लेकिन मैं वही सोचता हूँ कि अगर खुद से लिखो तो ज़्यादा बेनिफिट करता है ये चीज़। बाकी इट्स ऑल योर कॉल, है ना, जैसा आप लोग कहो वैसा मैं कर सकता हूँ। अगर चाहिए तो मुझे बता देना, फिर मैं एक पर्टिकुलर उसका गिटहब रेपो बना दूंगा और अपलोड कर दूँ, कर दिया करूँगा वहीं पे, या फिर इसी में डिस्क्रिप्शन या कमेंट में डाल दिया करूँगा। हाँ, एक और चीज़ कि हर वीडियो के ना डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक किया करो, है ना, उसमें बहुत कुछ रहता है, बस उसमें मैं प्रमोशन नहीं डालता हूँ, ओके। उसमें मैं अप्रोचेस को एक बार दोबारा से वहाँ पे लिख भी देता हूँ कि इनकेस अगर मैंने कुछ मिस कर दिया हो वीडियो में तो आप वहाँ से समझ सकते हो, ठीक है। और टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी भी लिखी होती है वहाँ पे कि कैसे वो हम, हम वहाँ पे निकाल रहे हैं, ठीक है। तो एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक किया करना हर वीडियो के, ठीक है, रिसेंट्स वाले के, जितने बहुत ज़्यादा पुराने वाले में शायद से ना हो, लेकिन हाँ जो जितने रिसेंट है ना अभी एक दो महीने के, उसमें आराम से आपको मिल जाएंगे। तो खैर चलो बहुत हो गया ये सब चीज़, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने प्रॉब्लम्स को, ठीक है। ओके, तो क्या कह रहा है क्वेश्चन कि हमें एक एरे ऑफ इंटीजर नम्स दे रखी है और एक इंटीजर के है, है ना। हमें रिटर्न करना है number of contiguous subarrays where the product of the elements in the subarray is strictly less than K, ठीक है। तो हमें ऐसा इनने एक के प्रोवाइड किया हुआ है और एक हमें नम्स की एरे दे रखी है सिंपल में, ठीक है। तो हमें उन सब एरेज को रिटर्न करना है जिनका प्रोडक्ट होते होते, मतलब जितो कैलकुलेट करते करते वो हंड्रेड के से कम निकले। जैसे यहाँ पे देखो क्या हो रहा है ना कि टोटल आठ सब एरेज बन रही है टेन फाइव टू सिक्स के लिए। कैसे कैसे, जैसे एक टेन खुद हो गया, फाइव टू हो गया, अब ऑफकोर्स इंडिविजुअल एलिमेंट खुद का सब एरे हो ही सकता है, उसका प्रोडक्ट भी वही खुद ही होगा। उसके बाद टेन और फाइव, तो टेन इंटू फाइव कितना होता है फिफ्टी, क्या हंड्रेड से कम है तो हाँ है। क्या फाइव और टू टेन होता है, फाइव इंटू टू टेन, तो क्या हंड्रेड से कम है, हाँ है। सिमिलरली टू सिक्स और फाइव टू सिक्स, अगर हम ये देखें लास्ट वाला five into two ten, ten into six sixty, क्या सिक्सटी हंड्रेड से कम है, ऑफकोर्स है। तो ये सब एरेज काउंट हो जाएंगे, है ना, कि जो के की वैल्यू से कम प्रोडक्ट हो। अब सवाल ये है कि हम इसको कैसे सॉल्व करें। आई होप क्वेश्चन क्लियर होगा यहाँ तक। तो जैसे कि हम मान के चलो ये वाला एरे ले लेते हैं। <coughs> सॉरी मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, but still I hope video में प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ओके। तो मैं ट्राई करूँगा। तो पहले तो ये देखते हैं कि इसे ब्रूट फोर्स के वे में हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ओके। तो अगर हम देखें कि हर एक एलिमेंट के लिए अगर हम उसका मल्टीप्लाई कर करके चेक करते जाएं, है ना, कि जैसे पहले टेन तो खुद ही होगा, फिर टेन और फाइव, फिर टेन फाइव टू, इस तरीके से हम चेक करते हुए जाएं।
तो एक ये हो सकता है कि न्यू सब एरे के लिए हम उस स्पेसिफिक वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हुए जाएँगे, है ना। तो दो लूप लगेगी ऑफकोर्स, कि एक तो एक आई हो गया, उसके बाद नेक्स्ट वाले के लिए J, J into I plus one करके हम उससे मल्टीप्लाई करते हुए जाएँगे। तो यहाँ पे कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी ऑर्डर ऑफ एन स्क्वायर। लेकिन अगर हम अपने कंस्ट्रेंट्स को देखें तो वो अलाउड नहीं होगा, ten three into ten to power four है, ओके, तो वो अलाउड नहीं होगा। अब सवाल ये कि फिर हम सॉल्व कैसे करेंगे, ओके। तो ऐसा एक हम सिमिलर क्वेश्चन देखे थे, बस यहाँ पे फ़र्क क्या है ना, ये सब एरे प्रोडक्ट कह रहा है। अगर मैं कहूँ तुम्हें कि हमें सब एरे सम जैसी चीज़ निकालनी है, है ना, सब एरे सम, तो जिनने भी ये क्वेश्चन पहले कभी सॉल्व किया होगा तो सब एरे सम में हम किस तरीके से निकालते थे, तो वहाँ पे एक हम टेक्निक यूज़ करते थे जिसका नाम है प्रीफिक्स सम, है ना। तो वहाँ पे हम प्रीफिक्स सम जैसी चीज़ों का यूज़ किया करते थे। अब प्रीफिक्स सम कैसे कैलकुलेट करते थे, तो इनिशियली तो वो ज़ीरो रहता था, फिर जैसे पहले एलिमेंट के तो टेन ही होगा, टेन प्लस ज़ीरो, फिर टेन प्लस फाइव कितना होता था फिफ्टीन, फिर फिफ्टीन प्लस टू हो जाता था हमारे पास सेवनटीन, देन ट्वेंटी थ्री। तो ये हमारा प्रीफिक्स सम होता था। और अगर मैं तुम्हें कहूँ, अगर हमारा जैसे मेन एरे ये था टेन फाइव टू सिक्स, अगर मैं तुम्हें ऐसा सा कहूँ कि मुझे इन दोनों का टू और सिक्स का इस स्पेसिफिक पार्ट का सम चाहिए, है ना, तो हम क्या करते थे, जो हमारा प्रीफिक्स सम एरे है उसमें से जो हमारा ट्वेंटी थ्री है उससे ये फिफ्टीन वाला पार्ट माइनस कर देते थे, है ना। तो ये स्पेसिफिक पार्ट जो होता था हमारा, इससे हम माइनस करते थे, तो ट्वेंटी थ्री माइनस फिफ्टीन कितना आता था हमारे पास एट, है ना। तो ये हमारा एक्चुअल सब एरे सम होता था यहाँ पे। पर यहाँ पे क्या कह रहा है इस वाले क्वेश्चन में, हमें सब एरे प्रोडक्ट चाहिए, तो हम प्रीफिक्स प्रोडक्ट का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो एक प्रीफिक्स प्रोडक्ट का भी हम यूँ भी यूज़ कर सकते हैं। अब प्रीफिक्स प्रोडक्ट कैसे होगा, स्टार्टिंग में वन होगी, ऑफकोर्स जीरो नहीं ले सकते वरना सारे जीरो मल्टीप्लाई होके हो जाएँगे, है ना। तो वन हो गया पहला, उसके बाद जो फर्स्ट एलिमेंट आएगा वो होगा ten, then ten into five fifty, fifty into two hundred, और hundred into six six hundred, है ना। तो ये हमारा प्रीफिक्स सम हो गया। और हमारी के कितनी दे रखी है इसने, हंड्रेड दे रखी है, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि हमारा नंबर जो हो वो लेस देन हंड्रेड होना चाहिए। तो हम क्या करेंगे ना, बेसिकली हम हंड्रेड अपॉन के कर सकते हैं, है ना। हम तो वही चाहते हैं ना कि हमारा जो वैल्यू हो लेस देन कम हो, मतलब लेस देन हंड्रेड हो, तो हंड्रेड अपॉन के हम कर सकते हैं, ओके। अब जैसे मान के चलो हम हंड्रेड ही हमारा स्पेसिफिक एलिमेंट है, ठीक है। चलो हम इसी इस पर्टिकुलर एरे के अंदर हंड्रेड के पास पहुंच गए सपोज, ठीक है। तो हंड्रेड अपॉन के कितना हो जाएगा यहाँ पे, वन दे रहा होगा ये, है ना, हंड्रेड अपॉन हंड्रेड। तो क्या हम ये कहना चाह रहे हैं कि हम वन तक जाएंगे तो देखते हैं, है ना। तो हम अगर मान के चलो कि ये जो हमारा वन है, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि हम वापस से यहाँ पे वन पे आकर के इस पर्टिकुलर रेंज को कह रहे हैं, है ना। क्या हम ये कह सकते हैं?
लेकिन <clears throat> अगर हम देखें कि जो हमारा प्रीफिक्स प्रोडक्ट है वो होगा, तो हम अगर हम इस रेंज को पर्टिकुलरली हम देखेंगे तो हम क्या करेंगे ना, वन को अगर इंक्लूड करें तो ये हंड्रेड भी हो जाएगा, लेकिन हंड्रेड हमें नहीं चाहिए था। हमें क्या चाहिए था कि हमें के लेस देन हंड्रेड होना चाहिए, स्ट्रिक्टली लेस लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना, कि हमें स्ट्रिक्टली लेस देन के चाहिए। <clears throat> तो अगर हम वन के पास गए तो सिंपली प्रीफिक्स प्रोडक्ट जो हमारा होता जाएगा one into ten, ten into fifty, और ये फाइनली हंड्रेड में आ जाएगा यहाँ पे, है ना, टेन फाइव टू वाले रेंज में। लेकिन अगर हम हंड्रेड बाई वन करेंगे तो हंड्रेड मिलेगा, पर हमें स्ट्रिक्टली लेस देन हंड्रेड चाहिए था, मतलब हंड्रेड इंक्लूड नहीं होगा यहाँ पे, मैं ये कहना चाह रहा था, ठीक है। तो रादर देन अगर हम वन को ले तो वन से बेटर हम उसका अपर बाउंड को लेंगे। अब अपर बाउंड हमारे पास क्या होगा, तो ये वाला पार्ट होगा, ठीक है, टेन फिफ्टी हंड्रेड वाला। तो अपर बाउंड में बेसिकली अगर हम देखें अपने मेन एरे में तो टेन फाइव टू सिक्स, तो सॉरी ये वाला पार्ट होगा, है ना। <clears throat> तो ये वाला पार्ट हमारा तब होता है जब हम वन इंक्लूड कर रहे होते। तो अगर हम इसका अपर बाउंड देखें तो हम ये कह सकते हैं स्पेसिफिक पार्ट। और अगर हम देखें तो फाइव इंटू टू कितना होता है, टेन, तो क्या ये हमारा कम है हंड्रेड से? ऑफ कोर्स है। तो रादर देन अगर हम वन को चेक करेंगे, वन को हम कंसिडर करेंगे, हम उसके वन के अपर बाउंड को लेंगे, तो हम इस वाले पार्ट पे आएंगे, तो टेन हम यहाँ पे टेन पे आ जाएंगे और हमारा रेंज क्या हो जाएगा, ये वाला पार्ट होगा फिफ्टी टू हंड्रेड वाला, ठीक है। अब मान के चलो हम सिक्स हंड्रेड के पास चले गए, है ना, तो सिक्स हंड्रेड अपॉन हंड्रेड कितना हो जाएगा, तो सिक्स आएगा, ठीक है। और अगर हम चेक करेंगे वापस से हमारे एरे में कहीं पे सिक्स है क्या, ठीक है, तो अगर है या नहीं है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम उस पर्टिकुलर इंडेक्स पे, मतलब सिक्स को उस पर्टिकुलर वैल्यू पे तो नहीं जाएंगे, हम उसके अपर बाउंड पे चेक करेंगे कि सिक्स का अपर बाउंड स्टिल कौन सा होगा, तो टेन होगा, है ना। तो अगर हम देखें अपने एरे के अंदर कि फिफ्टी, हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड, तो हमारा अपर बाउंड क्या होगा, ये वाला होगा, है ना। और इसके नेक्स्ट में जितने एलिमेंट्स हैं, मतलब यहाँ पे, है ना, फिफ्टी, हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड, मतलब अगर हम अपना मेन एरे देखें तो टेन फाइव टू सिक्स में ये वाला पार्ट फाइव टू सिक्स, है ना, ये वाला सब एरे हम कंसिडर कर सकते हैं, राइट। तो और अगर हम देखें कि इनका अगर मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो क्या होगा, five into ten, ten into six, sixty, है ना, हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। तो ये हमारा, सॉरी क्या घूम गया, हाँ, तो ये हमारा रेंज होगा, है ना, जिसे हम एक्चुअली कंसिडर करेंगे इस वाले पर्टिकुलर जगह पे, ये वाला, ओके, फिफ्टी, हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड। और जब हम कहें कि वो रेंज वैलिड है, इसका मतलब हमें पता है कि वहाँ कितने सब एरेज बनेंगे जो कि उस स्पेसिफिक जे पे एंड हो रहा होगा, ओके। जैसे कि यहाँ पे देखो तो अगर हम टेन फाइव टू सिक्स देखें तो हमें पता है कि एक हमारा सिक्स हो जाएगा, एक हमारा टू सिक्स हो जाएगा, एक हमारा फाइव टू सिक्स हो जाएगा। तो ये हमें सब एरेज हमें पता है कि यहाँ पे तीन पॉसिबल कंट्रीब्यूशन हो रहे होंगे, ठीक है, अगर ये रेंज है हमारे पास तो।
पर अगर हम इस अप्रोच को यूज़ करते हुए अपने कॉन्स्टेंट्स को देखें तो हमारी कॉन्स्टेंट्स कितनी है, nums of I one thousand तक जाती है, है ना। तो अगर हम ये प्रीफिक्स प्रोडक्ट वाला अप्रोच हम यूज़ करेंगे और मान के चलो मे बी ऐसा सा कुछ केस हो जाए जहाँ पे one thousand into one thousand into one thousand ये एन तक हो जाए, है ना। तो अगर हम देखें तो ये one thousand to the power N हो जाएगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा हो सकता है, जो कि हमारे इंटीजर या लॉन्ग को ओवरफ्लो कर सकता है, है ना। तो दो उनमें में एरर आ सकता है अगर हम इस वाले अप्रोच को हम कंसिडर करें तो, है ना। क्योंकि कांस्टेंट का हमें नहीं पता ना, हो सकता है आगे चल के इसने बड़े बड़े केसेस दे रखे होंगे कि वन थाउजेंड वन थाउजेंड करके चार साइज़ की एरे दे रखी है, तो वो हमारा मे बी मल्टी मल्टीप्लाई होगा तो प्रीफिक्स प्रोडक्ट निकालेगा ही, तो वन थाउजेंड करके वो बड़े इतने बड़े एलिमेंट हो जाएंगे कि हमें वो इंटीजर या लॉन्ग का ओवरफ्लो दे देगा, ठीक है। तो अब सवाल ये है कि इसका अल्टरनेटिव तरीका क्या हो सकता है ना। हम ये कर सकते हैं कि रादर देन हम इनका प्रोडक्ट डायरेक्टली निकालेंगे, इनको लॉग वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है। जितने भी इसके कॉरस्पॉन्डिंग नंबर्स होंगे उनको लॉग वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर लेंगे, उसके बाद इन पे वो काम करेंगे प्रोडक्ट निकालने का, और हम फिर इसका प्रोडक्ट निकाल के और फिर हम वही जो अपना चेक करना होगा हम वो कर लेंगे, ठीक है। क्योंकि अगर हम ऐसा नहीं करेंगे ना तो ये वैल्यू काफ़ी लार्ज हो सकती है, है ना। अब वो हमें नहीं पता कि टेस्ट केसेस क्या हो सकते हैं आगे चल के, क्योंकि यहाँ पे तो इनपुट एरेज में सिंपल सिंपल दे रखे हैं एग्जाम्पल में, लेकिन आगे का नहीं पता ना हमें। तो हम क्या कर रहे होंगे ना, एज हमारे पास एन नंबर्स होंगे और हर एक स्पेसिफिक नंबर जैसे सिक्स हंड्रेड है, तो इसके लिए हम क्या कर रहे थे, तो जैसे मान के चलो हमारे पास सिक्स हंड्रेड था, तो सिक्स हंड्रेड के लिए हम क्या कर रहे थे, nums of J upon K, है ना। तो ये हमें कितना दे रहा था, सिक्स दे रहा था, है ना। तो सिक्स हंड्रेड अपॉन हंड्रेड हो गया, सिक्स दे रहा था। उसके बाद हम इस सिक्स को बाइनरी सर्च कर रहे थे, है ना, अपने प्रीफिक्स प्रोडक्ट एरे में कि क्या वहाँ पे मौजूद है, और अगर है तो उसके अपर बाउंड में चले जाना, है ना, उसके अपर बाउंड से हम कंसिडर कर रहे थे। तो ये हमारा order of N log N होगा, ठीक है। पर क्या हम इसको और इम्प्रूव कर सकते हैं क्या? तो जवाब है हाँ, हम कर सकते हैं इसको इम्प्रूव। ओके, अब है कि कैसे करेंगे तो वो देखते हैं। तो हाँ, इनको हम इम्प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम देखें जो ये हमारा प्रोडक्ट एरे बन रहा है, है ना, अगर हम इन प्रोडक्ट एरे को देखें तो कैसा हो रहा है ये, देखते हैं इसको दोबारा से। तो वन टेन फिफ्टी और क्या था, हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड, है ना, ठीक है, ऐसा सा कुछ हो रहा था। तो अगर हम एक पैटर्न नोटिस कर सकते हैं क्या कि ये जितने भी नंबर्स हैं क्या वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, है ना। सारे टर्म्स तो पॉजिटिव थे हमारे, इसीलिए ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में आ रहा है। और सारे नंबर जब पॉजिटिव हैं तो इस वजह से हम बाइनरी सर्च ईजिली लगा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब वो बाइनरी सर्च हम देखो हम कब कब लगा, लगा सकते हैं, जहाँ और बाइनरी सर्च तो लगा ही सकते हैं, उसके बाद हम two-pointers अप्रोच लगा सकते हैं। जैसे कहाँ कहाँ होता है, जैसे कि मान के चलो हमारा ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, या फिर सपोज इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग ऑर्डर में हो, या फिर सिमिलरली डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग ऑर्डर में हो। अगर इन केसेस में हम two-pointer technique का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि जो हमारा प्रोडक्ट था कैसा सा था? टेन, फिफ्टी, हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड, है ना, ऐसा सा था। तो यहाँ पे हम दो पॉइंटर दे रहे होंगे, जो कि एक तो आई होगा, एक जे पॉइंटर होगा जो कि इंक्रीज होता हुआ जा रहा होगा, और एक हमारा आई पॉइंटर होगा जो कि डिक्रीज कर रहा होगा, है ना, चीज़ों को। तो जैसे जैसे हम राइट की ओर मूव कर रहे होंगे, है ना, तो जिस तरीके से हम अपने राइट साइड की ओर मूव कर रहे होंगे तो हम अपने प्रोडक्ट को इंक्रीज कर रहे होंगे, क्योंकि हमें पता है कि सारे नंबर पॉजिटिव है, मल्टीप्लाई करने पे इंक्रीज ही होंगी चीज़ें, है ना, ये तो क्लियर है। तो जो जो हमारा जे पॉइंटर होगा ना वो बढ़ता हुआ जाएगा, तो जे पॉइंटर जो होगा वो इंक्रीज करता हुआ जाएगा, ठीक है। और जो हमारा आई पॉइंटर होगा ना वो डिक्रीज होगा। अब कब होगा वो हम अभी ड्राई रन करेंगे थोड़ा, ठीक है, तो उससे हम देखेंगे। और दोनों पॉइंटर के अपने रोल्स होंगे, है ना, आई और जे ऑफकोर्स दोनों पॉइंटर के अपने अपने स्पेसिफिक रोल होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि जे आगे जा रहा होगा प्रोडक्ट इंक्रीज होगा, और एक पॉइंट पे क्या होगा ना वो के को क्रॉस कर जाएगा, है ना। जैसे कि कहीं तो ऐसा होगा ना कि वो के को क्रॉस कर जाए वो एलिमेंट, वहाँ पे हमारा आई पॉइंटर चीज़ों को घटा के चलेगा, है ना, वो डिक्रीज करेगा चीज़ों को, ठीक है। अब एक बार ड्राई रन करते हैं एक टेस्ट केस लेकर के, तब ये चीज़ें क्लियर होगी। तो ड्राई रन करते हैं, तो मान के चलो हमारे पास नम्स एरे है टेन फाइव टू सिक्स, ठीक है। इनिशियल पॉइंटर्स हमारे आई और जे यहाँ पर बैठे होंगे, है ना। और प्रोडक्ट, एक हम प्रोडक्ट बना लेते हैं, फिलहाल के लिए वन रहेगा, ठीक है। अब हम जब two-pointers का यूज़ करते हैं तो यूजुअली क्या कर, कैसे करते हैं, तो वाइल हमारा j is less than n होगा, है ना। और हम प्रोडक्ट कैसे कैलकुलेट कर रहे थे, तो जो हमारी प्रोडक्ट होगी वो क्या होगी, product into nums of j, है ना। तो अभी हमारी प्रोडक्ट कितनी है, वन है, तो वन से मल्टीप्लाई होगा, कितना हो जाएगा, टेन, वन इंटू टेन पहले एलिमेंट के लिए, है ना। तो जे पॉइंटर अगेन हमारा यहाँ से मूव करके हम फाइव के पास जाएंगे, फिर हमारा टेन इंटू फाइव कितनी हो जाएगी, फिफ्टी, तो यहाँ पे आ गया। फिर अगेन जे पॉइंटर मूव होकर के यहाँ आ गया, फिफ्टी इंटू टू कितनी हो गई, अब हमारे पास प्रोडक्ट हंड्रेड हो गया। लेकिन क्या हमें हंड्रेड चाहिए था, नहीं चाहिए था, है ना, स्ट्रिक्टली लेस देन था। तो हम क्या करेंगे ना, एक और इसके अंदर कंडीशन लगाएंगे, वाइल प्रोडक्ट जो होगा अगर वो greater than equals to k हो जाता है, है ना, और साथ ही साथ अगर हमारा जो आई पॉइंटर हो वो पीछे होना चाहिए जे के, ऑफकोर्स आई पॉइंटर देखो तो हमारा स्टिल टेन पर बैठा हुआ है, है ना, तो ये कंडीशन आ जाएगी वहाँ पे। और हम क्या करेंगे ना, अब देखो अगर हम प्रोडक्ट हमारा बढ़ रहा है, हमें हंड्रेड से कम चाहिए, तो हमें क्या करना होगा, रेंज को घटाना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। अब तुम ये बताओ, जब हम चीज़ों को ऐड कर रहे थे, अब ऐड को अगर हमें रिवर्स करना है ना, कम करना है, तो कैसे करते थे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, जनरली मैथ्स की बात है। सिमिलरली अगर हम मल्टीप्लाई करके चीज़ों को बढ़ा रहे हैं तो उसको हम कम कैसे कर सकते हैं, डिवाइड करके, राइट। तो सेम हम यहाँ पे करेंगे कि जो हमारा प्रोडक्ट होगा ना उसको हम डिवाइड करेंगे किससे, अपने नम्स ऑफ आई से, ठीक है? और फिर हमारा आई को प्लस प्लस कर देंगे। तो अब अगर हम देखें तो आई पे कौन है? टेन है। तो हंड्रेड को हम टेन से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा? अगेन टेन आ जाएगा, है ना? और आई हमारा कहाँ पे आ गया? बढ़ के यहाँ पे आ चुका है है ना? और हम एक आंसर भी मेंटेन कर रहे होंगे यहाँ पे कि आंसर हमारा क्या हो जाएगा? Answer plus equals to J J minus I plus one, है ना? तो ये जो हमारा रेंज होगा, है ना? तो हमें पता है हमारी सब एरेस कैसी बनेगी। तो अगर आई और जे के रेंज में रहेगी, है ना? तो एक तो टू हो गया, एक फाइव हो गया, एक टू फाइव हो गया, है ना? इस तरीके से बनेगी। मतलब बेसिकली टू और टू फाइव यही होगी, है ना? सिमिलरली अब हमारा आंसर में क्या होगा, अगर हम देखें तो J minus I plus one, तो इंडेक्सेस हमें पता है कि ये कितना होगा, ज़ीरो वन टू, तो two minus one, one plus one which is two, तो आंसर में दो सब एरेज ऐड होती हुई जाएगी, है ना? और लास्टली हम क्या करेंगे, अपना वाइल लूप में जैसे जे प्लस प्लस करते हैं तो वो हम अपना यहाँ पे कर देंगे। और बस इतना ही सा काम था हमारा। अब एक बार और आगे मूव करके देख लेते हैं कि हम अभी तो टेन पे वापस आ गए, है ना? अब अगेन वो मल्टीप्लाई होगा, नेक्स्ट एलिमेंट जे का क्या है, सिक्स है, तो टेन इंटू सिक्स सिक्सटी हो गई, है ना? और जे अब यहाँ पे बैठ के आ गई है, है ना? तो अब हमारा क्या हुआ, अब हमारा रेंज हो गया आई से लेकर के जे, है ना? लूप हमारी ख़त्म हो चुकी है, तो अब हमारी आई से जे ये हो चुकी है फाइव टू सिक्स। अगेन हम अपने Pointers को देखेंगे, हमारी सब एरेस क्या क्या बनेगी, तो सिक्स है, सिक्स टू है, फिर सिक्स टू फाइव है, तो इस तरीके से हमारी ये सब एरेस बन गई है। तो अब आंसर के अंदर वो वापस से अपने इंडेक्सेस के थ्रू ऐड कर देगा, है ना? तो I guess ये चीज़ें क्लियर रही होगी, है ना, कि इसमें किसी को डाउट डाउट नहीं रहनी चाहिए। तो ये हम कहाँ कहाँ से देखते हुए गए गए हम पहले ब्रूट फोर्स देखे, ब्रूट फोर्स के बाद वो अपने प्रीफिक्स प्रोडक्ट वाली चीज़ देखे, वो भी देखे कि कहाँ वो फेल कर सकता है। उसके बाद अपने हम बाइनरी सर्च वाले प्रोसेस से गए, है ना? तो ये इतने से कोड में हमारा काम हो गया। तो बस एक बार हम कोड करते हैं इसको। Okay, so int of n nums dot length, हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत थी, तो एक तो हमारा आई हो गया, i equals to zero, फिर जे इक्वल्स टू ज़ीरो, और एक हमारा आंसर होगा, है ना। उसके बाद हम एक क्या बना के चल रहे थे, प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट इक्वल्स टू वन कर लेते हैं। उसके बाद while j is less than n, okay, तो product equals to product into nums of j, है ना। उसके बाद हम चेक कर रहे थे कि अगर हमारा प्रोडक्ट जो है क्रॉस कर जाती है, है ना, अगर greater than k हो जाती है और साथ ही साथ जो हमारा आई है वो भी लेस देन जे अगर है, ठीक है, तो क्या करो ना, प्रोडक्ट को डिवाइड करो equals to nums of i से, ठीक है, और फिर आई को प्लस प्लस कर दो और फाइनली आंसर में ऐड करो हम्म, क्या ऐड कर रहे थे हम, j minus I plus one, वो रेंज की वैल्यूज़ है ना, कितने सब एरेज बनेंगे उस पर्टिकुलर रेंज में, और जे को प्लस प्लस कर दो, और फाइनली हम अपने आंसर को रिटर्न कर देंगे। तो एक बार चला के देखते हैं, है ना, आई होप चल जाना चाहिए वैसे तो। हम्म, ओके, बीट्स 100%। तो आई डोंट थिंक इसमें कोई डाउट रहनी चाहिए, है ना। अगर एक बार डाउट रह गई है ना तो एक बार खुद से इसको ड्राई रन करना है ना, पेन पेपर लेना, एक बार खुद से एक टेस्ट केस ले लेना, उसको ड्राई रन करके देखना, फिर खुद ही आइडिया लग जाएगा कि कैसे क्या चल रहा है, है ना। और अगर फिर भी कोई डाउट बच जाती है तो फिर कमेंट सेक्शन में मैं हूँ ही, है ना, आप आराम से वहाँ पे बता सकते हो कि किस पार्ट में डाउट है, ठीक है। और हाँ, डिस्क्रिप्शन चेक करना मत भूलना, ठीक है, मैं दोबारा बता रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन प्लीज़ अगर कहीं पे अगर डाउट रह गई ना, एक बार डिस्क्रिप्शन भी चेक कर लेना, क्योंकि हो सकता है, क्योंकि मैं भी इंसान हूँ यार, मेरे से भी गलतियाँ हो सकती है कि मैं पूरे या तो कोई चीज़ मिस हो गई हो मेरे से बताते वक्त, तो कुछ चीज़ें मैं वहाँ पे लिख दिया करता हूँ, ठीक है, तो एक बार उससे भी चेक कर लेना। बाकी फिर हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep coding, keep exploring. See you guys in the next video and do like, share and subscribe the channel. Okay, मिलते हैं यार अगली वीडियो में, बाय।